Hello everyone, my name is Gulafsha और आप सभी देख रहे हैं हमारा YouTube channel the learners community. I hope आप सभी ठीक होंगे और अपनी अपनी स्टडी कर रहे होंगे। और आज की जो हमारी वीडियो है वो सेमेस्टर फिफ्थ के बच्चों के लिए है, जिसमें मैं आज आपके लिए होल बुक लेकर आई हूँ हिस्ट्री की। और ये जो आपकी होल बुक है हिस्ट्री की, इसका नाम है आधुनिक विश्व में जेंडर, यानी gender in the modern world. ये आपकी हिस्ट्री की बुक है जो कि बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आपके क्योंकि आप लोगों के एग्ज़ाम आ रहे हैं। और ये पूरी ही बुक मैंने आपको चैप्टर वाइज भी पढ़ा दी है। और आज मैं आपके लिए सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है और मोस्ट इंपॉर्टेंट जो रिपीटेड क्वेश्चन है वो लेकर आई हूँ इस वीडियो में, जिसमें मैं आपके लिए पूरी बुक कवर करने वाली हूँ। I hope आपने अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा और मेरी वीडियो को लाइक कर दिया होगा। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए आपकी ये वीडियो। हमारा जो चैप्टर नंबर वन है वो है जेंडर का ऐतिहासिकरण, पितृसत्ता और नारीवाद। और इस चैप्टर में से आपके जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनने वाले हैं उनमें से फर्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन है पितृसत्ता व्यवस्था का वर्णन करें तथा नारीवाद और पितृसत्ता के बीच में अंतर स्पष्ट कीजिए। यानी पितृसत्ता और नारीवाद के बारे में भी आपको इस क्वेश्चन में बताना है। पितृसत्ता व्यवस्था का वर्णन, पितृसत्ता क्या है, फर्स्ट मैं आपको बता देती हूँ कि पितृसत्ता होता क्या है। जब भी हम पुरुषों के आधार पर या पुरुषों का वर्चस्व देखते हैं अपने समाज में, अपनी घरेलू ज़िंदगी में, यहाँ तक कि आस पड़ोस में, तो वो पितृसत्ता है। जहाँ स्त्रियों को पुरुषों के नीचे रखा जाता है, हमेशा पितृ का या पुरुषों को उच्च रखा जाता है और स्त्रियों की जो स्थिति होती है उसे निम्न रखा जाता है, वही पितृसत्ता कहलाती है। एंड नेक्स्ट है नारीवाद। नारीवाद जो है ये एक प्रकार का आंदोलन है और एक प्रकार की सामाजिक विचारधारा भी है जो समाज में ये बहुत कहीं ना कहीं बहुत गहरा प्रभाव डालती है महिलाओं की स्थिति को लेकर, क्योंकि ये महिलाओं की स्थिति के बारे में वर्णन करती है। अब इसके बीच में क्या अंतर है, चलिए उसको देख लेते हैं। इसके अंतर को मैं थोड़ा सा इसे जूम कर लेती हूँ ताकि आपको जो ये अंतर हैं वो अच्छे से स्पष्ट रूप से दिख सकें। अब हम इनके अंतरों को देखते हैं। पहला विषय पितृसत्ता और नारीवाद। अगर आप चाहें तो ऐसे भी लिख सकते हैं, लेकिन अगर आप ऐसे नहीं लिखना चाहते तो इन्हें हेडिंग बना के, यानी परिभाषा की हेडिंग डाल के, मूल्य की हेडिंग डाल के इन सारी चीज़ों को लिख सकते हैं, जिससे आपके नंबर और भी बढ़ जाएंगे। पहले हम परिभाषा देख लेते हैं। परिभाषा पितृसत्ता की, एक सामाजिक व्यवस्था जिसमें पुरुषों को प्राथमिकता दी जाती है और महिलाओं को दूसरे दर्जा दिया जाता है। यानी पितृसत्ता में क्या होता है, जो पुरुष होते हैं उन्हें प्राथमिकता यानी प्रथम दर्जा दिया जाता है और महिलाओं को द्वितीय दर्जा दिया जाता है। एंड नारीवाद की परिभाषा देख लेते हैं। एक सामाजिक और राजनीतिक आंदोलन जो महिलाओं की समानता और अधिकारों के लिए लड़ता है। यानी नारीवाद जो है वो एक सामाजिक और राजनीतिक आंदोलन है जो महिलाओं के अधिकारों की बात करता है और उनके लिए लड़ता है। अब इन दोनों का मूल्य देख लेते हैं। पुरुषों की श्रेष्ठता यानी पितृसत्ता में पुरुषों की श्रेष्ठता देखने को मिलती है। एंड इसकी देख लेते हैं महिलाओं की समानता, यानी इसमें महिलाओं की समानता पर बात की जाती है। दृष्टिकोण देख लेते हैं। पुरुष केंद्रीय दृष्टिकोण होता है इसमें क्योंकि पुरुषों को बढ़ावा दिया जाता है, और नारीवाद जो है वो महिला केंद्रीय दृष्टिकोण होता है क्योंकि इसमें महिलाओं के अधिकारों की और महिलाओं से संबंधित बातें की जाती हैं। अब लक्ष्य देख लेते हैं। पुरुषों के वर्चस्व को बनाए रखना, पितृसत्ता का लक्ष्य यही तो होता है कि पुरुष जो जितने भी हैं उनके ये जो लक्ष्य, पुरुष जितने भी हैं उनका जो वर्चस्व है वो बनाए रखना, महिलाओं के अधिकारों को समानता को बढ़ावा देना। और जो नारीवाद है उसका लक्ष्य है कि महिलाओं के अधिकारों को बढ़ाना, उनकी समानता को बढ़ाना और उनके जो अधिकार हैं उनको भविष्य में बढ़ाना और पुरुषों के समान लाना, यही तो नारीवाद का लक्ष्य है। नेक्स्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट है हमारा रणनीति, महिलाओं को पुरुषों के अधीन रखना। जो जो हमारी पितृसत्ता है उसकी रणनीति यही तो होती है कि महिलाओं को हमेशा पुरुषों के अधीन रखना, हमेशा उनके नीचे रखना या फिर हमेशा महिलाओं को कम समझना। और नारीवाद की रणनीति क्या है? महिलाओं के लिए समान अवसर और अधिकारों को प्रदान करना। नारीवाद का जो लक्ष्य है या रणनीति है वो महिलाओं को आगे बढ़ाना और उनके जो अधिकार होते हैं उनको प्राप्त करना है। निष्कर्ष में आप लोग लिख सकते हैं महिलाओं को दबाव में रखना, यानी पितृसत्ता का जो वो निष्कर्ष या पितृसत्ता का जो वर्चस्व होता है वो इसीलिए होता है ताकि महिलाओं को दबाव में रखा जा सके। और जो नारीवाद है उसका निष्कर्ष में आप लोग लिख सकते हैं महिलाओं की स्वतंत्रता और समानता को बढ़ावा देना, यानी ये जो है ये महिलाओं की स्वतंत्रता और समानता को बढ़ावा देता है। I hope आपको क्वेश्चन नंबर वन अच्छे से समझ में आ गया होगा। एंड नेक्स्ट अब हम लोग नेक्स्ट चलते हैं आपके क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। क्वेश्चन नंबर टू है आपका, उन्नीसवीं और बीसवीं सदी के दौरान जेंडर शब्द का अर्थ कैसे बदल गया? यानी उन्नीसवीं और बीसवीं सदी के दौरान जो जेंडर शब्द था उसमें परिवर्तन हो रहे थे, वो कैसे हो रहे थे, चलिए उनको देख लेते हैं। उन्नीसवीं और बीसवीं सदी में लिंग शब्द का बदलता हुआ अर्थ। उन्नीसवीं और बीसवीं सदी में लिंग शब्द का अर्थ काफ़ी हद तक बदल रहा था, यानी इसमें बहुत ज़्यादा चेंजेस हो रहे थे लिंग शब्द को लेकर कि हम जेंडर किसको माने। पहले लिंग को मुख्य रूप से जैविक यौन अंतरों के साथ जोड़ा जाता था, यानी पहले जो था वो जैविक यौन संबंध यौन अंतरों के रूप में इसको जोड़ा जाता था। पुरुष और महिलाओं के शरीर के अंतर इसे इसे एक स्थिति और तयशुदा श्रेणी में माना जाता था, यानी इसे शरीर के ये जो बनावट होती है उसके आधार पर देखा जाता था। लेकिन इसने सौ सालों में लिंग के बारे में हमारी समझ सामाजिक और सांस्कृतिक कारकों में शामिल करने के लिए विकसित की। यानी अब हम सिर्फ बॉडी लैंग्वेज के अकॉर्डिंग या फिर बॉडी स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग नहीं देख रहे थे, फिर हमारे जो सामाजिक और सांस्कृतिक कारक थे उन्होंने भी इस चीज़ को बढ़ावा दिया, उन्होंने भी लिंग को समझने में हमारी हेल्प की और विकसित किया कि किस तरह से हम इसको समझ सकते हैं। अब देखेंगे कि 19वीं शताब्दी में किस तरह से लिंग को देखा जाता है। लिंग को मुख्य रूप से जैविक यौन अंगों और, और प्रजनन कार्यों से परिभाषित किया जाता था, यानी लिंग को जैविक अंगों और प्रजनन कार्यों के साथ में जोड़कर देखा जाता था। एंड नेक्स्ट आप लिख सकते हैं पुरुषोत्तव और स्त्रीत्व के बीच संख्या द्वितीय स्थापित किया गया। पुरुषों को शक्ति, तर्क और बुद्धि से जोड़ा जाता था, जबकि महिलाओं को कमजोरी, भावुकता और घरेलू भूमिकाओं के साथ जोड़ा जाता था। यानी 19वीं शताब्दी में जो हमारी लिंग की अवधारणा थी वो इस तरह से इस तरह से मनुष्य ने अपने दिमाग में बिठा ली थी कि जो पुरुष है वो शक्तिशाली होगा, तर्क वाला होगा, बुद्धिमान होगा। अब भी ये चीज़ देखी जाती है कि पुरुषों को ज़्यादा इंटेलिजेंट समझा जाता है, उन्हें ज़्यादा ताकतवर समझा जाता है और महिलाओं को कमज़ोर समझा जाता है और उन्हें उनकी जो भूमिका होती है वो घरेलू भूमिका होती है, ऐसा माना जाता है। और ये भी माना जाता है, जो आपने भी ये डायलॉग बहुत सुना होगा कि मर्द को दर्द नहीं होता और जो लड़कियां होती हैं वो रोतलू होती हैं, रोती रहती हैं, बट ये रियलिटी नहीं है और आज के ज़माने में तो बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि आपने शायद ऐसी लड़कियां नहीं देखी हैं जो लड़कों से भी ज़्यादा स्ट्रांग होती हैं, और शायद आपने ऐसे भी लड़के नहीं देखे जो लड़कियों जो सच में रोते हैं। ऐसा नहीं है, रोना हम किसी के डिफाइन नहीं कर सकते कि वो कमज़ोर है या फिर शक्तिशाली है। बहुत सारे लोग सिर्फ रोने पर जज करने लग जाते हैं, क्या लड़कियों की तरह रो रहा है। ये जो कहावतें हैं ये हमारे प्राचीन काल से ही चली आ रही हैं, पुरानी जो हमारी सोच थी उससे ही चली आ रही हैं, जो कि हम आज भी देख सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट आप लिख सकते हैं, लिंग को एक तयशुदा श्रेणी में माना जाता था। ऐसा माना जाता था कि जन्म के समय व्यक्ति का लिंग निर्धारित होता है और इसे बदला नहीं जा सकता। यानी 19वीं शताब्दी में ये माना जाता था कि व्यक्ति का जो लिंग है वो जन्म के आधार पर निर्धारित होता है, ऐसा नहीं है हम उसे बाद में बदल दें या फिर अच्छे कार्य करके एक अच्छी पर्सनैलिटी बना लें। नहीं, महिलाओं का जो कार्य है, जो उनका लिंग है, वो सिर्फ घर तक ही सीमित है, वो सिर्फ घर का कार्य करना, रोतलू वाली फीलिंग होना, बस यही सब माना जाता था। लेकिन 20वीं शताब्दी में ये सारे चेंजेस हुए। अब वो कौन-कौन से चेंजेस हुए, अब हम उनको देख लेते हैं। 20वीं शताब्दी में लिंग को देख लेते हैं। सामाजिक विज्ञान और लिंग।
अध्ययन के क्षेत्रों में विकास के साथ लिंग को सामाजिक और सांस्कृतिक निर, सांस्कृतिक निर्माण के रूप में समझने की समझने की ओर बदलाव आया। यानी सामाजिक और वैज्ञानिक और यहाँ तक कि लिंग के अध्ययन किया गया और ये देखा गया कि सामाजिक सांस्कृतिक निर्माण के रूप में हम इसे समझ सकते हैं और इसको बदल सकते हैं। ये माना जाने लगा कि लिंग की भूमिका और उम्मीदें सामाजिक रूप से निर्मित होती हैं और समय और स्थान के साथ बदल सकती हैं। यानी फिर हमने ये देखा कि जो लिंग की भूमिका होती है और जो उसकी उम्मीदें होती हैं वो सामाजिक रूप से निर्मित होती हैं। जिस तरह से हम किसी को ट्रीट करते हैं उसी तरीके से उसमें परिवर्तित होते हैं। अगर उसे अलग स्थिति में रखा जाए, उसकी स्थिति बदली जाए तो वो भी स्ट्रांग हो सकता है। जैसे कि आप एग्जाम्पल के लिए किसी लड़की को ले लीजिए, अगर हम उसे बचपन से ही ट्रेन करेंगे, लड़कियाँ घर का काम करती हैं, दुपट्टा ओढ़ के रहना है, बाहर नहीं जाना है, शॉर्ट कपड़े नहीं पहनने हैं, बिल्कुल तमीज़ में रहना है, घर के काम करने, तो वो बड़े होके यही चीज़ें फॉलो करेगी। बट अगर कोई लड़की है, उसे हम बिल्कुल ऐसे अखाड़ों वाली ज़िंदगी देते हैं, खूब लड़ना है, अगर कोई कुछ कहे तो उसका मुंह तोड़ देना है, किसी से नहीं डरना, ये सारी चीज़ें करें तो फिर देखना वो बड़े होके बिल्कुल जैसे एक पुरुष होता है निडर, वो निडर बनेगी। बट अगर हम पहले से ही किसी लड़की या किसी लड़के को घरेलू चीज़ों के अंदर रखकर उसे बिल्कुल उसे बिल्कुल कैद रखकर उसकी जो सोच है, उसकी जो मेंटलिटी है उस पर कब्ज़ा कर कर रखेंगे तो वो कभी अपने विचारों को खुलकर एक्सप्रेस नहीं कर पाएगा या कर पाएगी। तो वो चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है और वो चीज़ हमें उन्नीस और वो चीज़ हमें बीसवीं शताब्दी में समझ आने लगी कि अगर हम किसी भी व्यक्ति के स्थान या फिर किसी भी व्यक्ति की जो स्थिति है उसको बदल दें तो किसी में भी जेंडर के आधार पर या लिंग के आधार पर भेदभाव करना मुश्किल हो जाएगा। क्योंकि जब हम अपनी मेंटेलिटी ऐसे बनाते हैं तभी वो चीज़ें पॉसिबल हो पाती हैं, वरना लिंग के आधार पर भेदभाव करना बहुत बड़ी बेवकूफ़ी है, क्योंकि लिंग के आधार पर भेदभाव नहीं किया जा सकता, दोनों ही इक्वल होते हैं। एंड नेक्स्ट पॉइंट आप लिख सकते हैं, लिंग द्वैत्य की अवधारणाओं पर सवाल उठाया गया, लैंगिक स्पेक्ट्रम की धारणा उभरी। यह स्वीकार किया गया कि लिंग एक द्विधारू नहीं है बल्कि एक स्पेक्ट्रम है जिसमें कोई जिसमें कई तरह की पहचान शामिल है। यानी हमने फिर जो लैंगिक के जो लिंग के आधार पर भेदभाव होता था उसको कम करना शुरू कर दिया और लिंग को एक स्पेक्ट्रम के रूप में देखना शुरू कर दिया जिसमें कई तरह की पहचान शामिल हो सकती थी। एंड नेक्स्ट पॉइंट आप लिख सकते हैं, नारीवादी आंदोलनों ने लिंग असमानताओं को उजागर किया और महिलाओं के अधिकारों के लिए लड़ना का काम किया। यानी नारीवादी जो आंदोलन थे या नारीवाद वाद के अंतर्गत जो लोग आते थे उन्होंने महिलाओं के अधिकारों के लिए लड़ना शुरू किया, महिलाओं के अधिकारों की मांग करनी शुरू करी ताकि महिलाओं को आगे बढ़ाया जा सके। चलिए आई होप आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, जो कि है हमारा विभिन्न प्रकार की नारीवादी अवधारणाओं का वर्णन कीजिए। यानी जितनी भी हमारी नारीवादी अवधारणाएं आई हैं उन पर आपको वर्णन करना है, उनके बारे में आपको बताना है। जो हमारी पहली नारीवादी अवधारणा है वो है उदारवादी नारीवाद। ये मैंने आपको चैप्टर में भी अच्छे से पढ़ाया है। आई होप आपने चैप्टर वाली भी वीडियो सारी देख ली होंगी। अगर नहीं देखी है तो आप फटाफट से जाइए और उन वीडियोस को भी देख लीजिए और लाइक करना मत भूलना। ओके, चलिए उदारवादी नारीवाद को देख लेते हैं। इसके सिद्धांत क्या है। उदारवादी नारीवाद का मुख्य रूप से सामाजिक समानता की मांग करता है, लेकिन इसमें सुधार को धीरे-धीरे और सहयोग से होने की मांग की जाती है। यानी जो उदारवादी नारीवाद है वो सामाजिक समानताओं में मांग करता है, समाज में बदलाव की तो मांग करता है, लेकिन वो धीरे-धीरे और एक सहयोग के साथ मांग करता है। ऐसा नहीं है क्रांति कर दो, नहीं भैया अभी चाहिए हमें तो, ऐसा नहीं, धीरे-धीरे चेंजेस आएंगे। इन लोगों का मानना ये है कि समय के साथ में जो पीढ़ी के साथ में चेंजेस आएंगे पर धीरे-धीरे आएंगे और धीरे-धीरे ही सभी की मांगें भी पूरी होंगी, इनका ये मानना है। और इनका जो लक्ष्य है वो स्त्रियों के सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक स्थान में समानता की प्राप्ति को समर्थन करना है। यानी इनका लक्ष्य ही ये है कि जो स्त्री हैं उनकी सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक स्थिति में सुधार लाना है और उनकी जो स्थिति है उसको परिवर्तित करना है। उदाहरण के लिए आप लिख सकते हैं, स्त्रियों को शिक्षा, रोजगार और समाज में सक्रिय भागीदारी के लिए सुधार के लिए सामाजिक संगठनों के माध्यमों में काम करना। यानी जितनी भी हमारी स्त्रियां हैं उनकी शिक्षा, रोजगार और जो हमारी सामाजिक सांस्कृतिक संगठन होते हैं जिसमें महिलाओं को अधिकार नहीं होते थे पहले कार्य करने के, उनमें अधिकार दिलाना और उन्हें बढ़ावा देना। एंड नेक्स्ट जो हमारी अवधारणा है वो है उग्र रेडिकल नारीवाद। अब उग्र रेडिकल नारीवाद को देख ले, इसका जो सिद्धांत है रेडिकल नारीवाद सामाजिक परिवर्तनों की क्रांतिकारी मांग करता है और स्त्रियों को समाज में ये पूरी तरह से परिवर्तित करने की मांग करता है। यानी ये जो है ये उग्र नारीवाद है, ये क्रांति करते हैं कि हमें चाहिए ही वो चीज़, चाहे वो क्रांति से ही क्यों ना मिले। और ये समाज में महिलाओं की जो स्थिति है उसमें परिवर्तन करने की मांग करते हैं कि महिलाओं की स्थिति में परिवर्तन लाना चाहिए। और इनका जो लक्ष्य है वो है स्त्रियों को समाज में पूर्व स्वतंत्रता, समानता और न्याय प्रदान करना। यानी स्त्रियों को समाज में पूरी पूरी स्वतंत्रता होनी चाहिए, समानता मिलनी चाहिए और न्याय भी मिलना चाहिए। जिस तरह से पुरुषों को स्वतंत्रता होती है, उन्हें समानता दी जाती है, न्याय दिया जाता है, उसी तरीके से महिलाओं को भी स्वतंत्रता, समानता और न्याय दिलाना चाहिए और उन्हें भी एक स्वतंत्र रूप से जीने का अधिकार है। ये इस बारे में बात करते हैं। अब इनका हम उदाहरण देख लेते हैं। स्त्रियों को सभी क्षेत्रों में पुरुषों के साथ समान अधिकार प्रदान करने के लिए समाज में क्रांतियों का अभियान चलाना। इनका उदाहरण ही यही है कि ये जो है ये समाज में क्रांति चलाते हैं ताकि जो महिलाएं हैं उन्हें उन्हें पुरुषों के समान लाया जा सके, उन्हें पुरुषों के समान अधिकार दिए जा सके। एंड नेक्स्ट जो है वो है हमारा अब जो हमारी नेक्स्ट अवधारणा है वो है मार्क्सवादी नारीवाद सिद्धांत। अब इसका सिद्धांत देख लेते हैं। मार्क्सवादी नारीवाद मुख्य रूप से व्यापार और सामाजिक व्यवस्था के सिद्धांत के साथ संबंधित है, जो सिद्धांतों को उनके आर्थिक और सामाजिक स्थान में समानता प्रदान करने की मांग करती है। यानी ये जो हमारा मार्क्सवादी नारीवाद है ये एक प्रकार से सामाजिक व्यवस्था और सिद्धांत के सिद्धांत से संबंधित है, जो वो स्त्रियों को आर्थिक और सामाजिक समानता प्रदान करने की बात करती है कि महिलाओं को आर्थिक और सामाजिक समानता होनी चाहिए। और इसका जो लक्ष्य है वो है स्त्रियों को शोषण और अत्याचारों के मुक्त करना, उन्हें समाज में व्यावसायिक और सामाजिक स्थान पर पूरी तरह से समर्थन प्रदान करना। यानी जो स्त्रियां हैं उनकी जो वो घरों में शोषण होता है, घरेलू हिंसा होती है, उनके साथ जो अत्याचार वगैरह होते हैं उनसे मुक्ति देना और उन्हें व्यावसायिक और सामाजिक स्थान पर बिल्कुल बराबर का अधिकार दिलवाना पुरुषों के समान। इसका उदाहरण देख लेते हैं। स्त्रियों को न्यूनतम वेतन, व्यावसायिक स्थानों में समान स्थान प्रदान करने के लिए और उनकी सामाजिक असमानताओं के खिलाफ विरोध करने के लिए समाज में अभियान। यानी इसमें जो है वो महिलाओं को न्यूनतम जितना पुरुषों को मिलता है उतना ही न्यूनतम वेतन महिलाओं को मिलना चाहिए, इस बात पर बल दिया जाता है। व्यावसायिक स्थानों की मांग की जाती है कि व्यावसायिक संस्थान होने चाहिए, महिला और पुरुषों को दोनों को समान अधिकार होने चाहिए और जो भी अन्याय वगैरह होते हैं उनके खिलाफ विरोध करते हैं ये लोग। एंड यहाँ आपका चैप्टर नंबर और यहाँ आपका चैप्टर नंबर वन पूरा फिनिश हो जाता है। And then chapter number two start होता है, जिसका नाम है फ्रांसीसी क्रांति में जेंडर। और इसमें से जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं उनको देख लेते हैं। जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है वो है फ्रांसीसी क्रांति के दौरान महिलाओं की भूमिका का आलोचनात्मक वर्णन करें। यानी फ्रांसीसी क्रांति के दौरान में जो महिलाओं की भूमिका थी उसको आपको बताना है, जिसमें आप फर्स्ट पॉइंट लिख सकते हैं समानता का मुद्दा। समानता के मुद्दे में आप लिख सकते हैं फ्रांसीसी क्रांति में महिलाएं समानता के मुद्दे को उठाने में सक्रिय थीं और वह अपने अधिकारों की मांग कर रही थीं। यानी फ्रांसीसी क्रांति के दौरान महिलाओं ने अपनी समानता के मुद्दे को भी उठाया और महिलाओं ने अपने अधिकारों की मांग की। नेक्स्ट आप लिख सकते हैं सेलो संबंधित समूहों की भूमिका। अगर आपने चैप्टर वाइज वीडियो देखी है तो आपको पता होगा कि सेलो क्या है, जो कि एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है महिलाओं के अधिकारों के लिए। समाज में आदर्शवादी विचारों को बदलने में महिलाओं के सेलो संबंधित समूहों ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, जहां चर्चा हुई और समाज में प्रभावित किया गया। यानी सेलो जो है वो महिलाओं के अधिकारों की मांग को बढ़ाने में और उनके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहता है। नेक्स्ट आप लिख सकते हैं बॉलैंड की भूमिका। विदुषी ओलैम्प दे गुज के उत्कृष्ट उदारवादी दृष्टिकोण के कारण महिलाओं की आज़ादी और समानता के पक्षपात का समर्थन किया गया। यानी इन्होंने जो वो दृष्टिकोण दिया था उसकी वजह से महिलाओं के जो अधिकार थे, महिलाओं की जो आज़ादी थी, उसको समर्थन दिया गया, उसका पक्षपात किया गया कि किस तरह से महिलाओं के अधिकारों को बढ़ाया जा सकता है। एंड नेक्स्ट है हमारा महिला संगठनों की स्थापना। फ्रांस में फ्रांस में तत्कालीन समय में महिला संगठनों की स्थापना हुई, जैसे एक ही सोसिएते रिपब्लिकन दे फेम, जो महिलाओं के अधिकारों की रक्षा करने का प्रयास करता था। यानी नए नए संगठनों की स्थापना हो रही थी, जिसमें से एक ये भी संगठन था जो महिलाओं के अधिकारों की रक्षा करता था और उनके अधिकारों की बात करता था। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है आपका पॉइंट नंबर फाइव, जिसमें आप लिख सकते हैं पुरुषों के साथ बराबरी की मांग। यानी पुरुषों के साथ बराबरी की मांग कर रही थी महिलाएँ। महिलाओं ने पुरुषों के साथ समानता की मांग की और राष्ट्रीय मोर्चे चार्टर में उनकी बराबरी का स्थान प्रदान करने का अवसर पाया। यानी उन्होंने नई नई मांगे करनी शुरू करी और ये कहा कि हमें भी पुरुषों के समान अधिकारों का अधिकार है कि हाँ, हम भी पुरुषों के समान हैं, क्योंकि हम भी एक मानव हैं, वो भी एक मानव है और जो दोनों को ही समान अधिकार होने चाहिए। एंड नेक्स्ट आप लिख सकते हैं नारी समाज में शामिल। क्रांति के दौरान महिला अधिकार सक्रिय भूमिका निभाने का अवसर पाई और समाज में उनकी भूमिका को समझा जाने लगा। इसके इससे उनकी सामाजिक स्थिति में सुधार आया। यानी इस क्रांति ने महिलाओं की जो स्थिति थी उसे सुधारने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। किस तरह से? क्योंकि इस क्रांति ने क्योंकि इस क्रांति में महिलाओं ने भी अपनी भूमिका निभाई थी और बहुत ज़्यादा योगदान दिया था, जिसकी वजह से समाज में जो उनकी स्थिति थी वो ऑटोमेटिकली ही सुधरने लगी। एंड नेक्स्ट आपका स्टार्ट होता है चैप्टर नंबर थ्री, जिसका नाम है ब्रिटेन और संयुक्त राज्य अमेरिका में महिलाओं के मताधिकार आंदोलन। इस चैप्टर में से जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनने वाले हैं या फिर इस चैप्टर से रिलेटेड जितने भी या इस यूनिट से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, अब हम उन्हें डिस्कस करने वाले हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, बीसवीं सदी में संयुक्त राज्य अमेरिका या ब्रिटेन में मतदान के राजनीतिक अधिकार प्राप्त करने के लिए महिलाओं के संघर्ष पर चर्चा करें। यानी ब्रिटेन में और संयुक्त राज्य अमेरिका में जो मताधिकार आंदोलनों के लिए संघर्ष हो रहे, जो महिलाओं द्वारा किए जा रहे थे, उन पर आपको चर्चा करनी है। चलिए फिर हम उसको देख लेते हैं इसके आंसर को। बीसवीं सदी में महिलाओं को वोट का अधिकार हासिल करना एक लंबा और कठिन संघर्ष था। दोनों अमेरिकी और ब्रिटेन में महिलाओं ने दशकों तक विरोध प्रदर्शन, हड़ताल और सक्रिय सक्रियता के जरिए अपने हक के लिए आवाज़ उठाई। आइए इन दोनों देशों की महिलाओं के संघर्षों की झलकियाँ देखें। यानी देखिए, बीसवीं शताब्दी में जब महिलाओं को वोट देने का अधिकार तो मिला, लेकिन उस अधिकार को मिलने की जो लंबा संघर्ष था वो बहुत ज़्यादा लंबा था और अमेरिका और ब्रिटेन दोनों में ही महिलाओं ने बहुत ज़्यादा लंबा संघर्ष किया, हड़तालें की थी, सक्रिय भूमिका निभाई थी और कई बार तो बहुत सारी महिलाएं जेल तक गई थी। अब हम उसी संघर्ष को एक बार देख लेते हैं कि वो किस तरह से था। पहले हम अमेरिका के अंतर्गत देखेंगे कि अमेरिका के अंतर्गत किस तरह से हम संघर्ष को देख सकते हैं। संघर्ष की शुरुआत 19वीं सदी के मध्यम से ही अमेरिकी महिलाएं वोट का अधिकार मांग रही थी, यानी 19वीं शताब्दी के मध्यम से ही वोट के अधिकारों की मांग हो रही थी। एलिजाबेथ कैनेडी स्टेटन और सुजैन बी एंथनी जैसी अग्रणीय हस्तियों ने पहला महिला मताधिकार आंदोलन 1848 में आयोजित किया। यानी 1848 में पहला महिला मताधिकार आंदोलन जो था या इनकी जो समिति थी वो आ, वो गठित हुई ताकि महिलाओं के अधिकारों की मांग की जा सके। नेक्स्ट आप लिख सकते हैं प्रतिरोध और आंदोलन। महिलाओं को अक्सर हंसी उड़ाया जाता था और उनकी मांगों को गंभीरता से नहीं लिया जाता था, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी। उन्होंने सम, उन्होंने समाचार पत्र प्रकाशित किए, भाषण दिए, जेल भरे और यहाँ तक कि वोट देने की भी कोशिश की, भले ही उन्हें अवैध घोषित कर दिया गया। यानी देखिए, महिलाओं के जो अधिकार थे उनको तो मोस्टली जो पुरुष थे वो मतलब सीरियसली भी नहीं लेते थे। उनकी जो मांगे थी उन्हें इग्नोर कर दिया जाता था, उन्हें गंभीरता से नहीं लिया जाता था और कभी-कभी तो उनकी मांगों पे हंसी तक उड़ाई जाती थी कि तुम वोट दोगी, तुम्हें क्या अधिकार है वोट देने का, या तुम क्या करोगे वोट देके, इस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते थे और उन्हें बिल्कुल इग्नोर किया जाता था। लेकिन फिर भी महिलाओं ने इस चीज़ को देखते हुए, इतने सारे संघर्ष करते हुए, बहुत बार जेल भी गई हैं, लेकिन फिर भी हार नहीं मानी और उन्होंने कई बार वोट देने की भी कोशिश की बाद में, लेकिन उन्हें अवैध घोषित कर दिया गया था, पर फिर भी उन्होंने हार नहीं मानी थी। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट आप लिख सकते हैं संवैधानिक संशोधन। इस कठिन संघर्ष के बाद 1916 में महिला मताधिकार आंदोलन को उस समय बड़ी जीत हासिल हुई जब जॉनस संशोधन पारित किया गया। हालांकि इसे कुछ राज्यों द्वारा पारित नहीं किया गया था। अतः 1920 में 19वीं संशोधन पारित हुआ जिसमें अमेरिकी महिलाओं को संघीय सूचना में वोट देने का संवैधानिक अधिकार मिला। यानी 1916 में महिलाओं को वोट देने का अधिकार जो था उसका संशोधन कर दिया गया, लेकिन कुछ राज्यों में नहीं था। पर बाद में 1920 में उन्नीसवां संशोधन दोबारा हुआ और जिसमें महिलाओं को वोट देने का अधिकार दे दिया गया था। अब हम ब्रिटेन में देख लेते हैं कि ब्रिटेन में किस तरह से संघर्ष हुआ था। प्रारंभिक आंदोलन यानी ब्रिटेन में कहाँ से प्रारंभ हुआ? ब्रिटेन में महिलाओं के मताधिकार आंदोलन 19वीं सदी के आखिर में जोर पकड़ा, यानी उसके मध्य में जो जोर पकड़ा था, मध्य में शुरू हुआ और इसके 19वीं शताब्दी के अंत में ही शुरू हुआ। मिलिसेंट फॉसेट जैसी नेताओं ने National Union of Women Suffrage for Women की स्थापना की, जो शांतिपूर्ण प्रदर्शन और याचिकाओं के जरिए काम करती थी। यानी जो महिलाओं के लिए वोट की मांगे हो रही थी और उन्होंने कई, अब महिलाओं ने कई संगठन बनाने शुरू कर दिए, जिसमें से एक ये भी था जिसमें महिलाओं के जो अधिकार थे उनकी मांग की जाती थी और बिल्कुल शांतिपूर्ण तरीके से काम किया जाता था, कोई हिंसा वगैरह नहीं थी। नेक्स्ट पॉइंट आप लोग लिख सकते हैं मिलिटेंट मूवमेंट। हालांकि कुछ महिलाएं शांतिपूर्ण तरीके से निराश हो गई थी और उन्होंने अधिक कट्टरपंथी तरीके अपनाए। यह सफरागेट संपत्ति नष्ट करती थी, भूख हड़ताल करती थी और यहाँ तक कि कैदियों को भी छुटाने की कोशिश करती थी। उनकी यह कार्रवाई अखबारों की सूचियों में छपी रही और सरकार पर दबाव बनाने में मददगार साबित हुई। यानी कुछ महिलाएं जो थी वो शांतिपूर्ण तरीके से राज़ी नहीं थी और उन्हें नहीं लग रहा था कि हाँ शांतिपूर्ण तरीके से कोई हमारी सुनेगा, तो उन्होंने कट्टरपंथी को भी अपनाया और उन्होंने बहुत ज़्यादा जो आंदोलन वगैरह थे, हड़तालें वगैरह थी वो करी और जिन लोगों को पुलिस वाले पकड़ रहे थे, पकड़ लेते थे, उनको छुड़ाने का कार्य किया, यानी उन्हें जेल से छुड़ा लेती थी। और ये जो सुर्खियाँ थी वो अखबारों में छपी रहती थी, जिसकी वजह से सरकार पर भी दबाव पड़ा कि महिलाओं को अधिकार होने चाहिए, महिलाओं महिलाएं जो हैं वो भी किसी से कम नहीं होती। एंड नेक्स्ट आप लोग लिख सकते हैं पहला विश्व युद्ध और समानता का अधिकार। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान कई महिलाओं ने युद्ध के प्रयासों में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। यह सरकार के लिए यह तर्क देना मुश्किल बना दिया कि महिलाएं वोट देने के लिए बुद्धिमान या योग्य नहीं हैं। अतः 1918 में ब्रिटेन में मताधिकार अधिकार अधिनियम 1918 पारित हुआ, जिसमें 30 वर्ष के अधिक उम्र की महिलाओं को वोट देने का अधिकार दिया गया। यानी प्रथम विश्व युद्ध ने महिलाओं की भूमिका को उजागर किया कि हाँ महिलाएं जो हैं वो ऐसा नहीं है कि वो दिमाग से कार्य नहीं करती, वो बौद्धिक नहीं है या वो योग्य नहीं है किसी चीज़ के। जब वो युद्ध में कार्य कर सकती हैं तो वो वोट देने का भी अधिकार रख सकती हैं। और लास्ट में जाकर 1918 में एक आयोजन, 1918 में ये एक अधिकार अधिनियम पारित हुआ, जिसके तहत 30 वर्ष की उम्र की महिलाओं को वोट देने का अधिकार मिल गया ब्रिटेन में। अब आई होप आपको ब्रिटेन का भी समझ में आ गया होगा। अमेरिका और ब्रिटेन दोनों में महिलाओं का मताधिकार आंदोलन साहस, दृढ़ता और बलिदान की कहानी है। इन्होंने दिखाया कि लगातार संघर्ष के जरिए सत्ता के ढांचे को कैसे बदला जा सकता है और न्याय प्राप्त किया जा सकता है। यानी ब्रिटेन और जो हमारा अमेरिका है, दोनों की जो स्त्रियाँ थीं, दोनों देशों की जो महिलाएँ थीं, उन्होंने बताया हमें कि किस तरह से अगर संघर्ष किया जाए और हार ना मानी जाए तो किसी भी सरकार के ढांचे को भी परिवर्तित करना मुश्किल नहीं है और न्याय प्राप्त करा जा सकता है। हालांकि टाइम लगेगा बट न्याय ज़रूर मिलेगा अगर हम हार नहीं मानते। हालांकि दोनों देशों के पूर्व मताधिकार में अभी और समय लगा और विभिन्न सामाजिक आर्थिक वर्गों की महिलाओं को समान अधिकार मिलने में कई दशक लगे। अगर बीसवीं सदी का यह आंदोलन वोट के अधिकारों और लैंगिक समानता के इतिहास में एक महत्वपूर्ण मोड़ था। यानी इसके बाद भी बहुत टाइम लगा, बहुत ज़्यादा परिवर्तन हुए, लेकिन ये जो अधिनियम थे, ये जो परिवर्तन थे, ये इतिहास में एक महत्वपूर्ण बदलाव लाए और महत्वपूर्ण ही है क्योंकि अब महिलाओं ने अपने लिए लड़ना शुरू कर दिया था, अपने अधिकारों की मांग करनी शुरू कर दी थी। यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि सभी महिलाओं को समान समय पर वोट देने, वोट का अधिकार नहीं मिला। उदाहरण के लिए अमेरिका में नस्लीय असमानताओं के कारण अफ्रीकी अमेरिका महिलाओं को 1965 तक वोट देने का अधिकार पूरी तरह से लागू नहीं किया गया था। ब्रिटेन में भी समान कहानी थी। यानी इसके बावजूद भी बहुत सारी ऐसी महिलाएं थीं, जैसे कि अफ्रीकी अमेरिकी जो महिलाएं थीं, उन्हें 1965 तक भी वोट देने का अधिकार नहीं था और यही कंडीशन ब्रिटेन में भी थी। यानी ब्रिटेन में भी हम ये चीज़ देख सकते हैं। एंड नेक्स्ट यहाँ से आपका चैप्टर नंबर फोर स्टार्ट होता है, जिसका नाम है दक्षिणी अमेरिका में महिलाओं और रंग भेद विरोधी आंदोलन। और इस चैप्टर में से जो आपके मोस्ट इम्पोर्ट जो आपके मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन बनने वाले हैं उनको देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका, रंगभेद नीति का वर्णन करते हुए दक्षिणी अफ्रीका में रंगभेद का महिलाओं पर क्या प्रभाव पड़ा, इसका वर्णन करें। यानी रंगभेद क्या होता है? रंगभेद जो होता है वो नस्ल के आधार पर, रंग के आधार पर जो भेदभाव किया जाता है वो रंगभेद कहलाता है। और इस तरह और किस तरह से इसने महिलाओं के जीवन को प्रभावित किया, इस बारे में हम चर्चा करेंगे। रंगभेद नीति, रंगभेद एक नस्लीय पृथक्करण की नीति है जिसमें दक्षिणी अमेरिका में 1948 से 1994 तक लागू किया गया था। यानी रंगभेद जो है वो एक पृथक्करण की नीति है जिसमें अलग-अलग रखा जाता है गोल, गोरे लोगों को और काले लोगों को, दोनों को नस्ल के आधार पर, रंग के आधार पर भेदभाव किया जाता है। और ये 1948 से 1994 तक चलाया गया था। इस नीति के तहत देश को श्वेत, रंगीन, भारतीय और अश्वेतों के लिए अलग-अलग क्षेत्रों में विभाजित किया गया था। यानी पूरे देश को तीन चार क्षेत्रों में विभाजित कर दिया गया था, जिसमें से एक श्वेत के लिए, एक रंगीन के लिए, एक भारतीय और एक अश्वेतों के लिए था।
श्वेत लोग जो देश की कुल आबादी का लगभग पंद्रह परसेंट हिस्सा थे, यानी जो श्वेत लोग थे वो सिर्फ कुल आबादी का पंद्रह परसेंट थे, को सबसे अधिक अधिकार और विशेष अधिकार दिए गए थे। यानी जो पंद्रह परसेंट थे उन्हें बहुत ज़्यादा अच्छे अधिकार दिए गए थे और बहुत ज़्यादा उच्च माना जाता था श्वेत लोगों को। रंगीन लोग जो आठ परसेंट आबादी का प्रतिशत करते थे, यानी ये जो रंगीन लोग थे ये आठ परसेंट थे, को कुछ अधिकार दिए गए थे और इन्हें कुछ अधिकार दिए गए थे, लेकिन अश्वेत और भारतीय लोगों को सबसे अधिक भेदभाव का सामना करना पड़ा था। अश्वेत लोग जो देश की आबादी का लगभग 79 हिस्से थे को सबसे कम अधिकार और विशेष अधिकार दिए गए थे। यानी ये जो अश्वेत और भारतीय लोग थे जो 79 परसेंट थे पूरी आबादी का, इन्हें सबसे कम अधिकार थे और सभी अधिकारों और विशेष अधिकारों से इन्हें वंचित रखा गया था। अब चलिए अब हम इनके देख लेते हैं कि किस किस आधार पर भेदभाव किया जाता था। फर्स्ट है हमारा शिक्षा। रंगभेद ने शिक्षा में भेदभाव किया। अश्वेत महिलाओं को कम गुणवत्ता वाली शिक्षा मिलती थी। यानी ये जो भेदभाव था ये हम शिक्षा में भी देख सकते हैं कि किस तरह से भेदभाव ने शिक्षा को भी प्रभावित किया और जो अश्वेत लोग थे उन्हें या फिर उनकी जो महिलाएँ होती थीं उन्हें कम गुणवत्ता वाली शिक्षा दी जाती थी, उन्हें अच्छी शिक्षा नहीं दी जाती थी। रोजगार, अश्वेत महिलाओं को सबसे कम वेतन वाली और जीवन थ्रेटिंग नौकरियों में काम करने की अनुमति थी। यानी इन्हें बिल्कुल नीचे दर्जे की नौकरियाँ दी जाती थी जिसमें वेतन भी कम होता था। नेक्स्ट है हमारा स्वास्थ्य देखभाल। अश्वेत महिलाओं को कमज़ोर स्वास्थ्य सेवाएँ मिलती थीं और अलग-अलग अस्पतालों उन्हें अलग किया जाता था। यानी जो अश्वेत महिलाएँ थीं उनकी जो स्वास्थ्य सेवाएँ थीं वो भी बहुत बेकार थीं और उनके जो अस्पताल होते थे वो उनसे भी बेकार होते थे। बहुत बेकार दयनीय स्थिति वाले अस्पतालों में उन्हें अश्वेत महिलाओं को भेजा जाता था। श्वेत महिलाओं को अच्छे हॉस्पिटल में भेजा जाता था और जो अश्वेत होती थी उन्हें बहुत ज़्यादा दयनीय स्थिति वाले अस्पतालों में और बहुत ज़्यादा बेकार कंडीशन में रखा जाता था। नेक्स्ट आप लोग लिख सकते हैं सामाजिक और राजनीतिक अधिकार। महिलाओं को मतदान और सार्वजनिक कार्यालयों में चुनाव लड़ने का अधिकार नहीं था और उन्हें सामाजिक रूप से दावा आया जाता था। यानी महिलाएँ जो थी उन्हें कोई भी सार्वजनिक कार्य करने या फिर चुनाव करने का अधिकार नहीं था और उन्हें सामाजिक रूप से भी दबाया जाता था। एंड नेक्स्ट आप लोग लिख सकते हैं समानता के लिए संघर्ष। अश्वेत महिलाओं ने समानता के लिए संघर्ष किया, उन्होंने शिक्षा, रोजगार और अधिकारों की मांग की। देखिए हम लोगों ने हिस्ट्री, हम देखिए हम लोग हिस्ट्री पढ़ रहे हैं और हिस्ट्री में हम लोग ये सारी चीज़ें देख चुके हैं कि महिलाओं को शुरू से ही हमेशा भेदभाव का सामना करना पड़ा है, हमेशा अपने अधिकारों की मांग करी है, हमेशा अपने अधिकारों के लिए लड़ा है उन्होंने। और जब अश्वेत महिलाओं की बात आ जाए तो यहाँ तो अधिक, यहाँ तो उनका संघर्ष डबल हो जाता है और ये इतना डबल हो जाता है कि इन्हें महिला होने की वजह से भी भेदभाव का सामना करना पड़ता है और ये अश्वेत हैं इसकी वजह से भी इन्हें भेदभाव का सामना करना पड़ता है। और इन्होंने फिर इसके संघर्ष किया, इसकी आवाज़ें उठाई और रोज़गार, शिक्षा और अधिकारों की मांग की कि हाँ हमें भी समान रोज़गार, शिक्षा, अधिकार होनी चाहिए। नेक्स्ट आप लोग लिख सकते हैं 1994 में रंगभेद का अंत। 1994 में दक्षिणी अमेरिका में रंगभेद समाप्त हुआ, इसमें अश्वेत महिलाओं को समान अधिकार मिले। यानी 1994 में जाके जो अश्वेत महिलाएं थीं, जो दक्षिण अफ्रीका था उसमें जो रंगभेद था वो समाप्त हुआ और जो अश्वेत महिलाएं थीं उन्हें भी समान अधिकार दिए जाने लगे और उन्हें भी आगे बढ़ने का अवसर मिलने लगा। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, इससे कौन सा नेक्स्ट क्वेश्चन बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, रंगभेद नीति के समाप्ति के लिए किए गए संघर्षों का वर्णन कीजिए। यानी रंगभेद जो नीतियाँ थीं उनकी जो समाप्ति के लिए संघर्ष किए गए थे उन्हें बताना है। रंगभेद की नीतियाँ कौन-कौन सी चलाई गई थी उनको देख लेते हैं। रंगभेद नीति को समाप्त करने के लिए किए गए संघर्षों को निम्नलिखित दिखाया गया है या निम्नलिखित दिखाया गया है। चलिए अब हम उन संघर्षों को देख लेते हैं कि वो कौन-कौन से संघर्ष है। पहला है हमारा आंदोलन और प्रदर्शन। अनेक अश्वेत महिलाओं और पुरुषों ने आंदोलन और प्रदर्शनों में भाग लिया जिसमें वह समाज में बदलाव की मांग करते थे। यानी इसमें महिला और पुरुष दोनों ने ही मिलकर भाग लिया था और दोनों ही जो थे वो आंदोलन और प्रदर्शन कर रहे थे ताकि समाज में जो ये रंगभेद है उसको समाप्त किया जा सके। नेक्स्ट आप लोग लिख सकते हैं महिला संगठन का गठन। रंगभेद के खिलाफ महिला संगठन ने अपनी आवाज़ बुलंद की और समाज में समानता की मांग की। यानी अब महिला संगठन की भी स्थापना हो गई थी और वो समाज में समानता की मांग कर रहे थे। नेक्स्ट आप लिख सकते हैं मीडिया के माध्यम से सच्चाई का प्रसार। अश्वेत महिलाओं ने मीडिया के माध्यम से अपने प्रतिस्थापना को सुनिश्चित करने के लिए सत्य को प्रसारित किया और समर्थन प्राप्त किया। यानी अब मीडिया ने भी इस चीज़ में भागीदारी निभाई और जो हमारी भेदभाव था, जो भेदभाव हो रहा था महिलाओं के साथ, उसको ख़त्म करने और जो सच जो सच्चाई थी उसको सामने लाने का प्रयास किया गया। नेक्स्ट आप लोग लिख सकते हैं अंतर्राष्ट्रीय दबाव। विश्व भर में रंगभेद के खिलाफ आंदोलन ने अंतर्राष्ट्रीय समुदायों को सकारात्मक रूप से प्रभावित किया और दक्षिणी अफ्रीका में दबाव डाला। यानी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी हम इस भेदभाव को ख़त्म करने के लिए प्रयास किए गए थे, जिसमें से संयुक्त राष्ट्र संघ ने भी इस दबाव को ख़त्म करने का प्रयास किया था। एंड नेक्स्ट आप लिख सकते हैं एंटी अपार्थाइड संघर्ष। अंत में एंटी अपार्थाइड संघर्ष ने नारीवाद की नीतियों को ख़त्म किया और नए संविधान में समानता और न्याय सिद्धांतों की स्वीकृति दी। यानी बाद में जो हमारी रंगभेद की नीति थी उसको ख़त्म किया गया और समानता के सिद्धांत को स्वीकृति मिल गई कि हाँ अब सभी को समान माना जाएगा। एंड नेक्स्ट आप लिख सकते हैं 1994 में नए संविधान का आयोजन। 1994 में नए संविधान का आयोजन हुआ, जिसमें अश्वेत महिलाओं और अन्य समूहों को समान अधिकार मिले और रंगभेद की नीति समाप्त हो गई। यानी 1994 में एक नए संविधान की स्थापना की गई, जिसमें अश्वेत महिला और सभी लोगों को समान अधिकार मिले और जो रंगभेद की नीति थी उसे समाप्त कर दिया गया। आई होप आपको ये सारे ही पॉइंट समझ में आ गए होंगे। एंड नेक्स्ट है, यह संघर्ष महिलाओं की सकारात्मक भूमिका को प्रमोट करने में सहायक हुए और सामाजिक न्याय और समानता की दिशा में कदम बढ़ाने में मदद मिली। यानी इन सभी संघर्षों ने महिलाओं की जो सकारात्मक भूमिका थी उसको बढ़ावा दिया और महिलाओं को समान अधिकार प्रदान करने में मदद की। आई होप आपको ये चैप्टर भी पूरा अच्छे से समझ में आ गया होगा। एंड नेक्स्ट हमारा स्टार्ट होता है चैप्टर नंबर फाइव, जिसका नाम है सोवियत रूस में महिलाओं की भूमिका और लैंगिक राजनीति। अब इसमें से जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बढ़ने वाले हैं अब हम उनको देख लेते हैं। इसमें से आपका फर्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा, रूसी क्रांति में महिलाओं की भागीदारी का वर्णन कीजिए। यानी जब रूसी क्रांति होती है उसमें महिलाओं की जो भागीदारी है उसका वर्णन करना है आपको। रूसी क्रांति का वर्णन, पहले आपको रूसी क्रांति बतानी है। रूसी क्रांति में महिलाओं की भागीदारी का वर्णन निम्नलिखित रूप से किया जा सकता है। जो रूस में क्रांति हुई थी वही रूसी क्रांति थी। अब रूसी क्रांति में जो महिलाओं की स्थिति है, जो महिलाओं ने भागीदारी की थी, अब हम उसका वर्णन कैसे कर सकते हैं। पहला आप लोग लिख सकते हैं आंदोलन का प्रदर्शन। आंदोलन का प्रदर्शन हो रहा था। रूसी क्रांति में महिलाएं सक्रिय रूप से आंदोलन का प्रदर्शन में शामिल हुई। वह सार्वजनिक स्थलों पर अपनी आवाज़ बुलंद करने के लिए निकली और समाज में बदलावों की मांग की। यानी रूसी क्रांति में जितने भी हमारे ये आंदोलन हो रहे थे, सार्वजनिक स्थल पर, निजी स्थल पर, सभी में महिलाओं ने एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और महिलाओं ने सार्वजनिक स्थल पर यानी सभी के सामने अपनी आवाज़ उठाई, अपने अधिकारों की मांग की, अपनी जो वो अपने जो नियम, अपने जो अधिकार थे उनको रखा, उनके लिए एक आवाज़ उठाई थी उन्होंने सार्वजनिक स्थल पर। एंड नेक्स्ट आप लिख सकते हैं बोलचाल और प्रसार माध्यमों में योगदान। महिलाओं ने बोलचाल में, समाचार पत्रिकाओं में और रेडियो में भी अपनी विचारों और जागरूकता साझा की। इसमें से आम जनता को क्रांति के लिए संज्ञान रखा गया। यानी अब जो महिलाएं थी वो बोलचाल में आगे बढ़ने लगी, सामाजिक पत्रिकाओं में आगे बढ़ने लगी, रेडियो पर आकर अपनी बातों को रखने लगी, जिसकी वजह से जो आम जनता थी उसके साथ जुड़ पाई और जो क्रांति थी उसको आगे बढ़ाने का प्रयास हो पाया और उसे आगे बढ़ाने में एक महत्वपूर्ण भूमिका ये निभा पाई। एंड नेक्स्ट पॉइंट आप लोग लिख सकते हैं सेवा और सामाजिक कार्यों में भागीदारी। रूसी क्रांति ने आपसी सहायता से लेकर घातक सेवाओं में सामाजिक कार्यों में भी अपनी भूमिका निभाई। यानी रूसी क्रांति के दौरान महिलाओं ने आपसी कार्यों के साथ साथ जो घातक सेवाएं थी उसमें भी एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी।
नेक्स्ट है आपका पॉइंट नंबर फोर, जिसमें आप लिख सकते हैं सैनिक सेवा में भागीदारी। कुछ महिलाओं ने सीधे तौर पर सैनिक सेना में भागीदारी की और सुरक्षा बलों में सक्रिय भूमिका निभाई। यानी महिलाएं जो थी वो सैनिक सेना के साथ जुड़ने लगी। बहुत सारी ऐसी महिलाएं थी जिन्होंने सैनिक को ज्वाइन, जो हमारी सैनिक सेवा होती है उसको ज्वाइन किया और प्रत्यक्ष रूप से एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। एंड नेक्स्ट अब हम देख लेते हैं राजनीतिक संरचना में भूमिका, यानी राजनीतिक स्तर पर किस तरह से भूमिका निभाई महिलाओं ने। क्रांति के बाद महिलाओं ने रूसी सोवियत समाज में नई राजनीतिक संरचना में भी अपनी भूमिका निभाई। वह सामाजिक और राजनीतिक मुद्दों में सक्रिय रूप से शामिल हुई। यानी क्रांति के बाद जो महिलाएं थीं वो रूसी समाज में अब राजनीतिक स्तर पर भागीदार होने लगी, सामाजिक और राजनीतिक मुद्दों पर वो सक्रिय रूप से भागीदार बनने लगी और उसमें ये अपनी जो मान्यताएं और उसमें अपनी जो विचार थे उनको रखने लगी, अपने जो अधिकार थे उनकी उन्होंने मांग करनी शुरू कर दी। एंड नेक्स्ट आप लिख सकते हैं शिक्षा में भागीदारी। महिलाओं को शिक्षा में भागीदारी का मौका मिला और उन्होंने समाज में जागरूकता बढ़ाने के लिए शिक्षा में विशेषता मिली। यानी महिलाएं जो थी अब वो शिक्षा में भागीदारी बनने लगी और उन्होंने शिक्षा को बढ़ाया और अपने जो अधिकार थे उनको बढ़ाने के लिए शिक्षित होने लगी और अधिकारों की मांग की उन्होंने। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है आपका पॉइंट नंबर थ्री, जो कह रहा है नए कानूनों और अधिकारों की मांग। क्रांति के बाद महिलाओं ने नए कानूनों और अधिकारों की मांग की जो जो समाज में समानता और न्याय की स्थापना करने के लिए थे। यानी क्रांति के बाद महिलाओं ने नए नए कानूनों के और नए नए अधिकारों की मांग की जो समाज में एक बदलाव और नए समाज की स्थापना करने के लिए महत्वपूर्ण थे। रूसी क्रांति में महिलाओं की भागीदारी ने समाज में समानता और न्याय की मांग करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। और ये जो रूसी क्रांति थी इसकी वजह से जो महिलाएं थी उन्होंने अपने जो अधिकार थे उन पर बल दिया कि हाँ हम उनके भी बारे में सोच सकते हैं, उनकी भी मांग कर सकते हैं। महिलाओं के एक राह के रूप में रूसी क्रांति मिली जिसकी वजह से महिलाओं को समाज में समानता का अधिकार मिला, उनकी जो भूमिका थी उसको बढ़ाने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी रूसी क्रांति ने। I hope आपको ये चैप्टर की जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो सारे समझ में आ गए होंगे। एंड नेक्स्ट यहाँ से हमारा चैप्टर नंबर सिक्स स्टार्ट होता है। चैप्टर नंबर सिक्स है हमारी चीनी क्रांति का विस्तार। और चीनी क्रांति का विस्तार ये हमारा चैप्टर नंबर सिक्स है और इसमें से जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनने वाले हैं उनमें से पहला क्वेश्चन है 1949 में चीनी क्रांति का चीन में महिलाओं के जीवन पर क्या प्रभाव पड़ा? क्या आपको लगता है कि महिलाएं परिवार के सार्वजनिक और निजी क्षेत्र दोनों में स्वतंत्र थी? यानी जो हमारी 1949 की चीनी क्रांति हुई थी उसमें महिलाओं के जीवन पर क्या प्रभाव डाला और 1949 में जो महिलाएं थीं वो सार्वजनिक और निजी क्षेत्र में स्वतंत्र थीं या नहीं, इस पर आपको प्रकाश डालना है। चलिए फिर देख लेते हैं इसका क्या आंसर होगा। 1949 में चीनी क्रांति ने चीन में महिलाओं के जीवन पर एक गहरा प्रभाव डाला। क्रांति के बाद चीनी सरकार ने महिलाओं के अधिकारों में सुधार के लिए कई कदम उठाए, इसमें से शामिल हैं। यानी इससे पहले महिलाओं के जो अधिकार थे उनकी कोई गहरी हकीकत नहीं थी या फिर गहरा कोई प्रभाव नहीं था, बट चीनी क्रांति ने इस पर एक गहरा प्रभाव डाला और इसके बाद में सरकार ने भी महिलाओं के अधिकारों के लिए कई कदम उठाए थे, जिनमें से कुछ कदम हैं। पहला है महिलाओं को मतदान का अधिकार। 1950 में चीन ने महिलाओं को पुरुषों के समान मतदान का अधिकार दिया। यानी इस क्रांति के बाद 1950 में महिलाओं को भी वोट देने का अधिकार मिल गया और पुरुषों के समान इन्हें वोट देने का अधिकार था। नेक्स्ट लिख सकते हैं आप, महिलाओं के लिए शिक्षा और रोजगार के अवसरों में सुधार। क्रांति के बाद चीन ने महिलाओं के लिए शिक्षा और रोजगार के अवसरों में सुधार के लिए कई कार्य शुरू किए। यानी अब महिलाओं की जो शिक्षा थी उसमें सुधार की आवश्यकता महसूस हुई और इस क्रांति के बाद सरकार ने भी महिलाओं के अधिकारों, महिलाओं की शिक्षा में सुधार करने की मांग की और नए नए कानून बनाए ताकि ये जो सुधार किया गया है उसको अब इम्प्लीमेंट किया जा सके और सुधार को रख, सुधार को बढ़ाया जा सके। नेक्स्ट आप लोग लिख सकते हैं महिलाओं के खिलाफ भेदभाव को समाप्त करना। क्रांति के बाद चीन ने महिलाओं के खिलाफ भेदभाव को समाप्त करने के लिए कानून और नीतियों का पारित किया गया। यानी चीनी क्रांति के बाद महिलाओं के साथ जो भेदभाव किया जाता था, जो उन्हें निम्न माना जाता था, जो उनके अधिकार थे उन्हें नहीं दिए गए थे, उन पर वहाँ की सरकार ने भेदभाव और उन सभी पर कानून बनाए और नीतियाँ बनाई और उन्हें पारित किया गया ताकि महिलाओं को भी समान अधिकार मिल सके। इन सुधारों के परिणाम स्वरूप चीन में महिलाओं ने सार्वजनिक और निजी दोनों क्षेत्रों में महत्वपूर्ण प्रगति की। महिलाओं ने शिक्षा, रोजगार, राजनीति और अन्य क्षेत्रों में अधिक भागीदारी की। यानी ये जो अधिकार थे, ये जो मिली थी, ये जो सुधार किए गए थे, इनके परिणाम स्वरूप जो निजी और सार्वजनिक क्षेत्र थे उनमें महिलाओं की जो भागीदारी थी वो बढ़ गई थी। अब महिलाओं ने रोजगार, राजनीति और शिक्षा दोनों तीनों के ही क्षेत्र में एक अच्छी तरीके से प्रोग्रेस किया, एक अच्छा प्रभाव डाला और अच्छी गति की, जिसकी वजह से समाज में परिवर्तन देखने को मिले। चलिए अब नेक्स्ट चलते हैं। हालांकि यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि 1949 की क्रांति के बाद भी चीन में महिलाओं के खिलाफ भेदभाव मौजूद रहा। उदाहरण के लिए महिलाओं को अभी भी घरेलू कामों और भेदभाव के कार्य में पुरुषों की तुलना में अधिक जिम्मेदारी दी जाती थी। यानी अभी भी ऐसा नहीं है कि सारी चीज़ें ख़त्म हो गई थी। 1949 की क्रांति के बाद भी महिलाओं के खिलाफ भेदभाव था और कुछ हद तक कम हुआ था, पूरी तरीके से कम नहीं हुआ था। अभी जो महिलाओं की भूमिका थी वो घरों तक ही सीमित थी और भेदभाव किया जाता था पुरुष और महिलाओं के बीच में। कुल मिलाकर 1949 की चीनी क्रांति ने चीन में महिलाओं के अधिकारों की महत्वपूर्ण सुधार किए। हालांकि चीन ने चीन में महिलाओं की समानता अभी भी एक चुनौती बनी रही थी। यानी 1949 में जो चीनी क्रांति हुई थी उसने कुछ तो परिवर्तन दिए थे, कुछ अधिकार दिए थे, लेकिन पूरी तरीके से नहीं दिए थे। अब भी जो महिलाओं का संघर्ष था, जो उनकी चुनौतियां थी वो बाकी थी। सार्वजनिक क्षेत्र में महिलाओं की स्वतंत्रता, यानी जो हमारे सार्वजनिक क्षेत्र होते हैं जो सभी के लिए होते हैं उन्हें सार्वजनिक क्षेत्र बोलते हैं, उनमें महिलाओं की जो स्वतंत्रता थी अब हम उसको देखते हैं। सार्वजनिक क्षेत्र में महिलाओं ने 1994 में क्रांति के बाद महत्वपूर्ण प्रगति की। महिलाओं को मतदान का अधिकार दिया गया और उन्हें शिक्षा और रोजगार के अवसरों में सुधार के लिए कई कार्य कार्यक्रमों में लाभ मिला। उदाहरण के लिए 1950 के दशक में चीन में महिलाओं को साक्षरता दर 20% से बढ़कर 70% हो गई थी। महिलाओं ने सरकार और सेना में भी अधिक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। यानी सार्वजनिक स्थल पर हम कह सकते हैं कि महिलाओं की जो भागीदारी थी वो बढ़ गई थी। क्यों? क्यों? क्योंकि 1950 के बाद में जो महिलाएं थी उनकी शिक्षा पर, रोजगार पर, सब पर ध्यान दिया जाने लगा था। और पहले जो 20% उनकी दर थी, शिक्षा की दर थी, अब वो बाद में 70% हो गई थी। और महिलाओं ने अब सैन्य रूप में भी अपनी जो भूमिका थी वो निभानी शुरू कर दी थी, यानी सेना भी ज्वाइन महिलाएं करने लगी थी। इससे पहले महिलाओं को सेना ज्वाइन करने का अधिकार नहीं था। नेक्स्ट आप लिख सकते हैं निजी क्षेत्र में महिलाओं की स्वतंत्रता, यानी वो तो सार्वजनिक क्षेत्र का हो गया, अब निजी क्षेत्र में जो महिलाओं की स्वतंत्रता थी उसके बारे में बात करते हैं। निजी क्षेत्र में महिलाओं को 1949 में क्रांति के बाद कुछ प्रगति हुई। उदाहरण के लिए क्रांति के बाद चीन ने महिलाओं के खिलाफ भेदभाव को समाप्त करने के लिए कानून और निजी नीतियों को पारित किया। इन कानूनों ने महिलाओं के पुरुषों के समान अधिकार दिए, जैसे कि संपत्ति के अधिकार और तलाक का अधिकार। यानी निजी क्षेत्र में भी जो महिलाओं के अधिकार थे उनमें बढ़ोतरी हुई थी। उदाहरण के लिए अब चीनी क्षेत्र, चीनी जो सरकार थी उसने महिलाओं के अधिकारों के लिए नीति बनाई, कानून बनाए और जो भेदभाव था उसको कम करने का प्रयास किया और महिलाओं को संपत्ति का अधिकार और तलाक का जो अधिकार था वो भी दिया जाने लगा। हालांकि निजी क्षेत्र में महिलाओं की स्वतंत्रता अभी भी चुनौती का सामना करती थी। उदाहरण के लिए महिलाओं को अभी भी घरेलू कामों और देखभाल के कार्य में पुरुषों की तुलना में अधिक जिम्मेदारी दी जाती थी। इसके अलावा चीन में महिलाओं के खिलाफ घरेलू हिंसा और यौन उत्पीड़न का समस्या अभी भी मौजूद थी। यानी ऐसा नहीं है इन सारी चीज़ों ने सारी चीज़ें ख़त्म कर दी थी, महिलाओं को समान माना जाने लगा था, नहीं, अभी भी निजी क्षेत्रों की जो स्वतंत्रता थी वो महिलाओं के लिए एक चुनौती बनी हुई थी। अब भी महिलाओं को सिर्फ घरेलू कार्य और बच्चों की देखभाल और उनके पालन पोषण के लिए ही माना जाता था और अगर कोई भी कार्य हो या कुछ भी हो उसमें महिलाओं को भी जिम्मेदार ठहराया जाता था, पुरुषों को नहीं। अभी भी उन्हें घरेलू हिंसा और यौन उत्पीड़न का सामना करना पड़ता था। आई होप आपको ये पूरा क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि इसमें से नेक्स्ट क्वेश्चन जो इम्पोर्टेंट बनने वाला है वो कौन सा है। वो है चीन में नारीवाद आंदोलन का मुख्य फोकस क्या था, चीन में जेंडर समान समाज को साथ लाने में उन्होंने किस तरह से मदद की। यानी चीन में जो नारीवाद आंदोलन हो रहे थे वो उनका मुख्य फोकस या उनका जो मुख्य उद्देश्य था वो क्या था, और जेंडर में जो समानता थी या असमानताओं को दूर करने और समाज को साथ लाने में उनकी क्या महत्व था, उन्होंने किस तरह से हेल्प की, किस तरह से समाज में परिवर्तन हो रहे थे, उन सारी चीज़ों को अब हम इस क्वेश्चन में डिस्कस करने वाले हैं। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। चीन में नारीवादी आंदोलनों का मुख्य फोकस महिलाओं के अधिकारों और समानता को बढ़ावा देना था। यानी जो नारीवादी आंदोलन है, आप इसमें हर कहीं का भी ये नारीवादी आंदोलन है आप उसमें ये लाइन फिट कर सकते हैं, क्योंकि नारीवाद जो था वो महिलाओं के अधिकारों की ही बात करता था और महिलाओं के अधिकारों को बढ़ाने का ही प्रयास करता था। आंदोलन ने महिलाओं को शिक्षा, रोजगार, राजनीति और अन्य क्षेत्रों में अधिक अधिकार अवसर प्रदान करने के लिए लड़ाई लड़ी। यानी ये जो नारीवादी आंदोलन था इसने शिक्षा में, रोजगार में, राजनीति में और अन्य जो क्षेत्र होते हैं उसमें महिलाओं को समान अधिकार और उन्हें बढ़ाने का प्रयास किया था। चीन में नारीवादी आंदोलनों का इतिहास लंबा और जटिल रहा है। 19वीं शताब्दी में चीन में महिलाओं के अधिकारों के लिए पहले आंदोलन शुरू हुआ। इन आंदोलनों ने महिलाओं की शिक्षा और रोजगार के अवसरों में सुधार करने के लिए लड़ाई लड़ी। यानी हर जगह पर आप ये देख सकते हैं जो नारीवादी आंदोलन है उसका जो संघर्ष रहा है वो बहुत ज़्यादा लंबा और जटिल रहा है। ऐसे ही चीन में भी रहा है और ये जो है वो 19वीं शताब्दी में स्टार्ट हुआ था और चीन में महिलाओं के अधिकारों के लिए इसने आंदोलन शुरू किए और उनकी जो शिक्षा थी, रोज़गार थी, उसको बढ़ाने का प्रयास किया। 20वीं शताब्दी में चीन में नारीवादी आंदोलनों ने अधिक राजनीतिक रूप ले लिया। चीन में कम्युनिस्ट पार्टी ने महिलाओं के अधिकारों को बढ़ावा देने में एक महत्वपूर्ण लक्ष्य बनाया। यानी चीन की जो कम्युनिस्ट पार्टी थी उसने भी महिलाओं के जो मताधिकार आंदोलन थे उनको बढ़ाने का प्रयास किया और उसे एक लक्ष्य बनाया। और 1949 में कम्युनिस्ट पार्टी ने सत्ता संभाली और महिलाओं के अधिकारों के लिए सुधार के लिए कई कदम उठाए। और जब 1949 में कम्युनिस्ट पार्टी सत्ता में आई थी तो उसने महिलाओं के अधिकारों के लिए कई कदम भी उठाए थे। चीन में नारीवादी आंदोलन ने चीन में जेंडर समान समाज को साथ लाने में कई तरह से मदद की। उन्होंने महिलाओं की शिक्षा, रोजगार और राजनीति के अधिक अधिकारों और अवसर प्रदान करने में मदद की। उन्होंने महिलाओं के खिलाफ भेदभाव को समाप्त करने के लिए भी लड़ाई लड़ी। यानी जो नारीवादी आंदोलन थे चीन में, उन्होंने जेंडर की जो समानता थी उसको बढ़ाने का प्रयास किया, महिलाओं की जो शिक्षा थी, रोजगार थे, राजनीतिक अधिकार थे, उनको बढ़ाने का प्रयास किया और महिलाओं के खिलाफ जो भेदभाव हो रहे थे उनको कम करने का भी प्रयास किया था। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट आप लोग क्या लिख सकते हैं, चीन में नारीवादी आंदोलनों की कुछ मुख्य विशिष्ट उपलब्धियां शामिल थी। अब उसमें कौन-कौन सी उपलब्धियां शामिल थीं जो नारीवादी आंदोलन ने हासिल की थी। पहला था महिलाओं को मतदान का अधिकार। 1950 में चीन ने महिलाओं को पुरुषों के समान मतदान का अधिकार दिया। यानी महिलाओं को मतदान का अधिकार 1950 में मिल गया था और महिला और पुरुषों को समान मतदान का अधिकार था। नेक्स्ट लिख सकते हैं महिलाओं के लिए शिक्षा और रोजगार के अवसरों में सुधार। चीन ने महिलाओं के लिए शिक्षा और रोजगार के अवसरों में सुधार के लिए कई कार्य शुरू किए। उदाहरण के लिए 1950 के दशक में चीन ने महिलाओं की साक्षरता दर 20% से बढ़कर 70% हो गई। महिलाओं ने सरकार और सेना में भी अधिक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। यानी 1950 के दशक में जो महिलाओं की भूमिका थी वो बढ़ गई थी और उसको हम देख सकते हैं जो उनकी साक्षरता दर थी वो 20% से 70% हो गई थी और जो महिलाएं थी वो सेना में भी अब भागीदारी ले रही थी, सेना में भी भागीदार बन रही थी। नेक्स्ट आप लिख सकते हैं महिलाओं के खिलाफ भेदभाव को समाप्त करने के लिए कानून और नीतियों को पारित करना। यानी जो भी महिलाओं के अधिकार थे उनके जो खिलाफ भेदभाव और वो भेदभाव थे उनके लिए कानून और नीतियाँ पारित की जा रही थी। चीन ने महिलाओं के खिलाफ भेदभाव को समाप्त करने के लिए कानून और नीतियों को पारित किया। इन कानूनों ने महिलाओं को पुरुषों के समान अधिकार दिए, जैसे कि संपत्ति का अधिकार और तलाक का अधिकार। यानी अब जो चीन था उसमें नए नए कानून आ रहे थे, नए नए परिवर्तन आ रहे थे, नए नए अधिकार मिल रहे थे महिलाओं को, जिसमें आप उदाहरण के तौर पर लिख सकते हैं संपत्ति का अधिकार और तलाक का अधिकार, जो पहले चीन में नहीं था स्त्रियों को, पर अब बाद में मिल गया था। एंड नेक्स्ट आप लोग लिख सकते हैं हालांकि चीन में जेंडर समानता अभी भी एक चुनौती बनी हुई थी। महिलाओं को अभी भी घरेलू कार्यों और देखभाल के कार्यों में पुरुषों की तुलना में अधिक जिम्मेदारी दी जाती थी। इनके अलावा चीन में महिलाओं के खिलाफ घरेलू हिंसा और यौन उत्पीड़न समस्या अभी भी मौजूद थी। यानी ऐसा नहीं है कि सारी चीज़ें ख़त्म हो गई थी, सारी चीज़ें समाप्त हो गई थी, महिलाओं को समान अधिकार दे दिए गए थे, नहीं, अब भी महिलाओं के साथ बहुत ज़्यादा घरेलू हिंसा और यौन उत्पीड़न जैसी चीज़ें देखने को मिलती थी। और जो महिलाएं थीं उन्हें ही हर बात के लिए ज़िम्मेदार ठहराया जाता था और महिलाओं की जो घरेलू हिंसा वगैरह, यौन उत्पीड़न वगैरह थी वो भी अब भी मौजूद थी वहाँ के समाज में और अब भी हम वो चीज़ों को देख सकते थे।
चीन में नारीवादी आंदोलन अभी भी महिलाओं के अधिकारों और समानता के खिलाफ लड़ रहे थे। आंदोलन का लक्ष्य एक ऐसा समाज बनाना था जहां महिलाओं और पुरुषों को समान अवसर और अधिकार प्राप्त हो। यानी ये जो आंदोलन था नारीवादी आंदोलन, इसका मुख्य लक्ष्य यही था या इसका मुख्य उद्देश्य यही था कि महिलाओं और पुरुषों को समान अवसर वाले ये जो अधिकार हैं वो प्राप्त हो सकें, दोनों के लिए समान चीज़ें हों, दोनों को समानता मिले, दोनों ही एक दूसरे के समान रहें, यही इसका लक्ष्य था। आई होप आपको ये क्वेश्चन भी अच्छे से समझ में आ गया होगा और यहाँ आपकी पूरी बुक जो है वो कंप्लीट होती है। आई होप आपको ये पूरी वीडियो समझ में आ गई होगी और आपके लिए ये हेल्पफुल होगी। अगर ये आपके लिए हेल्पफुल है तो आप हमारी वीडियो को लाइक करना मत भूलना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। और फॉर मोर वीडियो और आप नोट्स के लिए हमारा जो ऐप है the learners community DU SOL को भी डाउनलोड कर सकते हैं। ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप इसे प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं फ्री में और आपके जो नोट्स हैं और जो क्वेश्चन पेपर हैं आपको यहाँ प्रोवाइड कर दिए जाएंगे ताकि आपकी जो स्टडी है वो और भी अच्छी हो सके। एंड फॉर मोर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि हमारी जो अपकमिंग वीडियोस है वो आपको फटाफट से मिल जाए और आप और आप अपनी स्टडी कर पाएँ और अपने मार्क्स अच्छे से ला पाएँ। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching everyone.